हेलो विद्यार्थियों, Lv Classes के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में मैं आप सभी को यहाँ पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव, इसके अलावा द्रव्य तरंगों से संबंधित जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल हैं वो यहाँ पर सॉल्व करवाऊंगा। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन लिया गया है, क्वेश्चन है कि तरंग दैर्ध्य लेमडा बराबर आपको यहाँ पर दिया गया पाँच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर के फोटान की ऊर्जा का मान जो है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ज्ञात कीजिए। यहाँ पर जो है आपको फोटान की ऊर्जा का मान इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ज्ञात करना है। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर दी गई है तरंग दैर्ध्य यानी कि लेमडा, इसका मान दिया गया है पाँच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर, इतना आपको दिया गया है। और यहाँ पर जो है आपको फोटान की ऊर्जा यानी कि ई का मान जो है ज्ञात करना है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए प्रकाश की चाल, जिसका मान होता है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। तो अब ध्यान दीजिए, सूत्र होता है ई बराबर एच सी अपान लेमडा, इतना होता है। तो ई बराबर एच यहाँ पर प्लांक नियतांक होता है, इसका मान आपको पता होना चाहिए छः दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस चौंतीस इतना हो जाएगा, गुणे सी यहाँ पर प्रकाश की चाल होगी यानी कि तीन गुणे दस की घात आठ बट्टे लेमडा का मान आप रखेंगे तो पाँच गुणे दस की घात माइनस सात इतना हुआ। यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब इसका गुणा करेंगे तो तीन छंग अट्ठारह, फिर यहाँ पर हो जाएगा तीन छंग अट्ठारह एक उन्नीस। इसके बाद ध्यान दीजिए एक अंक पर दशमलव लग जाएगा, गुणे दस की घात यहाँ पर दिया गया है माइनस चौंतीस गुणे दस की घात, ध्यान दीजिए माइनस सात है तो दस की घात माइनस सात जब ऊपर जाएगा तो ये प्लस में हो जाएगा यानी कि दस की घात सात हो जाएगा, और ये आठ दिया गया तो आठ और सात मिलके कितना हो जाएगा दस की घात पंद्रह, बट्टे में यहाँ पर आ जाएगा पाँच। अब इसके बाद ध्यान दीजिए पाँच से आप इसे भाग करेंगे तो पाँच से भाग करने पर पहले पाँच तिहाई पंद्रह इतना आएगा, तो ध्यान दीजिए पाँच तिहाई हुआ पंद्रह, यानी कि यहाँ पर कितना बचा चार, चार और आठ मिलके कितना हो जाएगा अड़तालीस। फिर पाँच से भाग करेंगे तो पाँच नवा पैंतालीस, तीन बचेगा, दशमलव लगा हुआ है, जीरो जब बढ़ाएंगे तो तीस हो जाएगा यानी कि पाँच छक्का तीस गुणे दस की घात यहाँ पर ध्यान दीजिए चौंतीस दिया गया है और यहाँ पर पंद्रह, ये माइनस में है और ये प्लस में है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए चौंतीस से पंद्रह आप निकाल देंगे तो यहाँ पर बचेगा माइनस का उन्नीस इतना आएगा। अब ये जो मान आएगा ये जूल में आएगा और आपको ज्ञात करना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ज्ञात करने के लिए तीन दशमलव नौ छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस इतना है, इससे आप भाग करिए एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस से, तो ये बदल जाएगा फिर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे ये जो है कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए, जब इससे आप यहाँ पर इसको भाग करेंगे तो भाग करने के लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर दशमलव दो अंक पे दिया गया है और यहाँ पर एक अंक पे है, तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ा दीजिए तो यहाँ पर भी दो अंक पर दशमलव हो गया। अब दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा तीन सौ छियानबे बटे में हो जाएगा एक सौ साठ, इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसे दो से पहले कैंसिल करिए, दो से अगर कैंसिल करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर आएगा दो एक कम दो, एक बचेगा, ये हो जाएगा उन्नीस, यानी कि दो नवा अट्ठारह, फिर एक बचेगा, ये हो जाएगा सोलह, यानी कि दो अट्ठे सोलह। इसे जब आप दो से भाग करेंगे तो दो अट्ठे सोलह और ये जीरो लग जाएगा। अगर आप यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे फिर से आप यहाँ पर दो से भाग करिए तो यहाँ पर हो जाएगा दो नवा अट्ठारह, इसके बाद फिर दो नवा अट्ठारह, इससे आप दो से भाग करेंगे तो दो चौको आठ और इसके बाद ये जीरो लग जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगर ये जीरो कैंसिल करेंगे तो एक अंक पर दशमलव लग जाएगा, यानी कि नौ दशमलव नौ बटे चार, चार से इसको भाग करेंगे तो चार दूनी आठ, एक बचेगा, यहाँ पर हो जाएगा उन्नीस। अब अगर चार से भाग करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह के बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर कितना बचा तीन। अब जीरो बढ़ाएंगे तो इसके बाद चार सते अट्ठाईस, तो लगभग इसका मान जो आएगा वो दो दशमलव चार सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से जो है ऊर्जा का मान आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ज्ञात करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि दो प्रकाश जिनकी उत्सर्जन क्षमता 100 वाट है उनमें से एक एक्स तरंग उत्सर्जित करता है जिसकी तरंग दैर्ध्य एक नैनोमीटर है, दूसरा दृश्य प्रकाश में 500 नैनोमीटर उत्सर्जित करता है। और यहाँ पर लिखा है दोनों के द्वारा उत्सर्जित फोटानों की संख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको फोटानों की संख्या का अनुपात ज्ञात करना है और यहाँ पर ध्यान दीजिए तरंग दैर्ध्य दी गई है। सबसे पहले एक्स तरंग दैर्ध्य, इसके लिए हम लोग मान लेते हैं यहाँ पर इसको लेमडा वन, इसका जो मान दिया गया वो है एक नैनोमीटर, एक नैनोमीटर। इसके अलावा ध्यान दीजिए दृश्य प्रकाश के लिए जो तरंग दैर्ध्य दी गई है इसे मान लीजिए लेमडा टू से, इसका जो मान दिया गया वो दिया गया है आपको 500 नैनोमीटर, इतना हो गया। और यहाँ पर ध्यान दीजिए इन दोनों में उत्सर्जित फोटानों की संख्याओं का अनुपात ज्ञात करना है। तो आप मान लीजिए यहाँ पर कि माना एक्स किरण, या फिर आप बोल सकते हैं माना एक्स किरणों में फोटानों की संख्या, फोटानों की संख्या एन वन तथा दृश्य प्रकाश, प्रकाश में फोटानों की संख्या, फोटानों की संख्या एन टू है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर दोनों की ऊर्जाओं की बात करेंगे तो ई वन बराबर ई टू, यहाँ पर एन वन और यहाँ पर लग जाएगा एन टू, इस प्रकार से। अब ध्यान दीजिए यहाँ से अगर हम लोग एन वन और बटे में इसको ले आए तो ये हो जाएगा एन टू बराबर, ध्यान दीजिए ये इधर बट्टे में जाएगा तो ये हो जाएगा ई टू और बट्टे में आ जाएगा ई वन, इतना हुआ। अब ध्यान दीजिए सूत्र होता है ई बराबर एच सी अपान लेमडा, ये सूत्र होता है। इसी सूत्र का यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे तो एन वन बटे एन टू बराबर यहाँ पर है ई टू। ध्यान दीजिए ये दोनों तो नियतांक हैं यानी कि इनके मान कभी बदलते नहीं हैं, तो इसलिए यहाँ पर होगा एच सी और बट्टे में ध्यान दीजिए इसकी जगह पर आएगा लेमडा टू क्योंकि ई टू है। इसी प्रकार यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें भी एच और सी तो बदलेगा नहीं आपका, और इसकी जगह पर आ जाएगा लेमडा वन, इतना हो गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए एन वन बट्टे एन टू बराबर एच सी से एच सी कैंसिल हो जाएगा, ये पलट के ऊपर जाएगा यानी कि लेमडा वन और बट्टे में आ जाएगा लेमडा टू, यानी कि एन वन बट्टे एन टू बराबर लेमडा वन का मान है एक नैनोमीटर तो यहाँ पर हो जाएगा एक, लेमडा टू का मान है पाँच सौ नैनोमीटर तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच सौ, यानी कि फोटानों की संख्याओं का अगर अनुपात हम लोग ज्ञात करेंगे तो ये आ जाएगा एक अनुपात पाँच सौ, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसमें आपको समझना क्या है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये मान नैनोमीटर में था, ये भी मान नैनोमीटर में था, इसलिए यहाँ पर जो है इनके मात्रक चेंज नहीं किए गए। लेकिन अगर यहाँ पर मात्रक अलग-अलग होते तो इन दोनों के मात्रक पहले आपको समान करने थे तो वहाँ पर बदलना पड़ता। बाकी अगर यहाँ पर बदल भी देंगे तब भी कोई आवश्यकता नहीं होगी। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि 25 वाट के एक वर्णीय प्रकाश स्रोत के प्रति सेकंड उत्सर्जित 6000 एंगस्ट्राम तरंगदैर्ध्य वाले फोटान की संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको फोटानों की संख्या ज्ञात करनी है, संख्या यानी कि आपको n का मान जो है बताना है। यहाँ पर दिया गया है 25 वाट, यानी कि इससे आप मान लीजिए E, E का मान आपको दिया गया है यहाँ पर 25 वाट। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर तरंग दैर्ध्य दी गई है यानी कि लेमडा, इसका मान आपको दिया गया है 6000 एंगस्ट्राम, इतना हो गया। और यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो मान दिया गया है तरंग दैर्ध्य का ये एंगस्ट्राम में दिया गया है, तो पहले तो आप इसे मीटर में बदल दीजिए, तो लेमडा बराबर 6000 गुणे एंगस्ट्राम को बदलने के लिए 10 की घात माइनस दस से गुणा करेंगे तो ये बदल जाएगा मीटर में। आप इसे ऐसा भी लिख सकते हो, ध्यान दीजिए यहाँ पर तीन जीरो हैं, यानी कि इसे आप ऐसा लिखिए छः गुणे दस की घात माइनस सात, यहाँ पर तीन जीरो का मतलब दस की घात तीन बनेगा और इससे दस की घात तीन माइनस हो जाएगा तो इतना बचेगा मीटर, इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए सूत्र होता है E बराबर एन H C upon lambda. तो अगर यहाँ से हम लोग एन का मान ज्ञात करेंगे तो लेमडा इधर गुणे में आ जाएगा, यानी कि ई इंटू लेमडा बटे में आएगा एच इंटू सी, इतना हुआ। तो एन बराबर ई का मान आप यहाँ से रखेंगे पच्चीस गुणे लेमडा, इसका मान आप ये वाला रखेंगे छः गुणे दस की घात माइनस सात बटे एच, यहाँ पर प्लांक नियतांक है यानी कि छः दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस चौंतीस, इतना हो जाएगा गुणे सी प्रकाश की चाल होती है, इसका मान हो जाएगा तीन गुणे दस की घात आठ, इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगर इसको कैंसिल करें तो छः कम छः, यहाँ पर कैंसिल करेंगे तो छः कम छः, छः कम छः, इतना हुआ, यानी कि एन बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आएगा पच्चीस, इतना हुआ। इसके बाद गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए दस की घात दिया गया है माइनस सात बटे इसका आप इसमें गुणा करेंगे तो तीन एक कम तीन, फिर दशमलव तीन एक कम तीन गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए दस की घात ये दिया गया है यहाँ पर माइनस का चौंतीस और यहाँ पर दिया गया है आठ, तो माइनस चौंतीस से ये वाला आठ घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा माइनस का छब्बीस, इतना हो गया। इसके बाद ध्यान दीजिए अगर ये दशमलव कैंसिल कर दे तो यहाँ पर एक ज़ीरो बढ़ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा दो सौ पचास बट्टे में आ जाएगा तैंतीस गुणे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जब ये ऊपर जाएगा तो दस की घात जो छब्बीस दिया गया है प्लस में हो जाएगा, और छब्बीस से जब यहाँ पर हम लोग ये वाला सात घटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दस की घात माइनस उन्नीस, इतना हो गया। अब n बराबर, अब तैंतीस से आपको इसको भाग करना है, तो तैंतीस से जब इसे आप भाग करेंगे तो इसका मान आएगा सात दशमलव पाँच सात पाँच और गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। अगर आप इसे शुद्ध करेंगे तो लिख सकते हैं n बराबर सात दशमलव पाँच आठ, क्योंकि ये विषम संख्या है और इसके बाद पाँच दिया गया है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा पाँच आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस फोटान प्रति सेकेंड। तो ये फोटानों की संख्या हो जाएगी। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के एक प्रयोग में प्रकाश आवृत्ति के विरुद्ध अंतक उल्टता का ढलान, यहाँ पर आपको अंतक उल्टता का ढलान दिया गया है और इसका मान जो दिया गया है वो दिया गया है चार दशमलव एक दो गुणे दस की घात माइनस पंद्रह वोल्ट सेकेंड, वोल्ट सेकेंड ये आपको दिया गया है। और आगे लिखा है यहाँ पर प्लांक स्थिरांक का मान जो है वो परिकलित कीजिए, यानी कि यहाँ पर आपको जो है प्लांक स्थिरांक का मान जो है ज्ञात करना है और यहाँ पर अंतक उल्टता की ढलान आपको दी गई है। तो इसके लिए पहले आप ग्राफ ध्यान दीजिए।
अगर यहाँ पर आप जो है आवृत्ति और वोल्टेज के बीच ग्राफ खींचेंगे, ये होती है आपकी आवृत्ति और यहाँ पर मान लेते हैं वोल्टेज और यहाँ पर होगा वी नॉट. तो अगर इसके बीच आप ग्राफ खींचेंगे तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है इस प्रकार। ये यहाँ पर ढलान जो होता है इसे हम लोग मान लेते हैं थीटा। तो जो आपको यहाँ पर दिया गया है ढलान, इसका मतलब यहाँ पर आपको ये दिया गया है, आप लिख सकते हैं दिया है टेन थीटा बराबर चार दशमलव एक दो गुणे दस की घात माइनस पंद्रह वोल्ट सेकेंड। ये आपको टेन थीटा का मान जो है दिया गया है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखिए चित्र से, अगर यहाँ से हम लोग टेन थीटा ज्ञात करेंगे तो टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। लंब आपका ये हुआ, आधार ये हुआ, तो लंब यहाँ पर हो जाएगा वी, आधार में आवृत्ति यानी कि न्यू, ये वी है और ये न्यू है यानी कि आवृत्ति। अब आपको पता होना चाहिए एच न्यू बराबर ई इंटू वी ये होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर v दिया गया है, इसको हम लोग इधर लाएं तो इसके बट्टे में आ जाएगा और e इधर आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा h बट्टे ई बराबर v और बट्टे में आ जाएगा न्यू, इतना हुआ। तो अब ध्यान दीजिए h बट्टे ई बराबर v बट्टे न्यू, इसकी जगह पे आप क्या लिख सकते हैं टेन थीटा। तो ये आ जाएगा टेन थीटा, यानी कि h बट्टे ई बराबर टेन थीटा का मान आपको दिया गया है चार दशमलव एक दो गुणे दस की घात माइनस पंद्रह। तो h बटे ई इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, इसका मान होता है एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस बराबर चार दशमलव एक दो गुणे दस की घात माइनस पंद्रह। तो जब यहाँ से h ज्ञात करेंगे तो ये गुणे में आएगा, यानी कि एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस गुणे में हो जाएगा चार दशमलव एक दो गुणे दस की घात माइनस पंद्रह। तो h बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब इससे गुणा करेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस के दो हासिल आया तीन, इसके बाद सोलह एक कम सोलह तीन उन्नीस, हासिल आया एक, सोलह चौको चौंसठ और एक पैंसठ, इतना हुआ। दो अंक पे दशमलव यहाँ दिया गया, एक अंक पे यहाँ, यानी कि तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा। गुणे दस की घात उन्नीस और पंद्रह जोड़ेंगे तो माइनस चौंतीस, मात्रक हो जाएगा जूल सेकेंड। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है कि किसी धातु का कार्यफलन छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। कार्यफलन दिया गया है, कार्यफलन को लिखते हैं डब्ल्यू से, इसका जो मान दिया गया है छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतना है। इस धातु पर सौ एंगस्ट्राम तरंग दैर्ध्य, यहाँ पर आपको तरंग दैर्ध्य दी गई है सौ एंगस्ट्राम ये इतना हो जाएगा, यानी कि 100 एंगस्ट्राम आपको दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए लिखा है विकिरण आपतित हो रहा है, उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा की गणना कीजिए। यहाँ पर आपको अधिकतम गतिज ऊर्जा यानी कि ई के इसका मान जो है ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए सूत्र होता है ई के बराबर H C upon lambda minus W, ये सूत्र होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये एंगस्ट्राम में दिया गया, अगर इसे आप मीटर में बदलेंगे तो 100 गुणे दस की घात माइनस दस मीटर, या फिर ध्यान दीजिए 100 का मतलब 10 की घात 2, तो जब 10 की घात 2 इससे आप माइनस करेंगे तो यह आ जाएगा 10 की घात माइनस आठ मीटर, इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ई के बराबर एच प्लांक नियतांक यानी कि छः दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस चौंतीस गुणे सी प्रकाश की चाल यानी कि तीन गुणे दस की घात आठ इतना हो जाएगा, बटे में लेमडा का मान, लेमडा का मान है दस की घात माइनस आठ इतना हुआ। लेकिन ये जो मान है अभी जूल में आएगा, इस मान को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लाना है क्योंकि W आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, तो इसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लाने के लिए आपको भाग करना होगा एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस से। जब इससे भाग कर देंगे तो ये भी किसमें बदल जाएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदल जाएगा। माइनस डब्ल्यू का आप मान रखिए छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतना हुआ। यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर आप गुणा करेंगे तो तीन छंग अट्ठारह, तीन छंग अट्ठारह एक उन्नीस, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा इस प्रकार से। इसके बाद ध्यान दीजिए गुणे दस की घात यहाँ पर दिया गया है माइनस का चौंतीस, तो यहाँ पर आप लिखिए माइनस चौंतीस। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर है गुणे दस की घात आठ बटे यहाँ पर आप लिखेंगे एक दशमलव छः गुणे यहाँ पर माइनस उन्नीस और ये दिया गया है आठ, इन दोनों को ऐड करेंगे तो दस की घात हो जाएगा माइनस का सत्ताईस इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि ये आएगा उन्नीस दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस चौंतीस गुणे, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये ऊपर जाएगा तो प्लस में जाएगा, तो ये दोनों जुड़ जाएंगे सत्ताईस और आठ, जब यहाँ पर जुड़ेगा तो ये हो जाएगा दस की घात पैंतीस बटे में आएगा एक दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इससे आप लिखेंगे उन्नीस दशमलव आठ गुणे दस की घात पैंतीस से चौंतीस घट जाएंगे तो यहाँ पर बचेगा दस की घात एक बटे में हो जाएगा एक दशमलव छः, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
अब ध्यान दीजिए यहाँ पर उन्नीस दशमलव आठ से जब दस में गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ अट्ठानबे बटे में एक दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इस एक दशमलव छः से इसको आपको भाग करना है। तो जब एक दशमलव छः से आप यहाँ पर इसको भाग करेंगे तो भाग करने के लिए ध्यान दीजिए, सबसे पहले तो आप चाहे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए दो से भी इसे कैंसिल कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट इसे भाग कर दीजिए। जब यहाँ पर इसे आप भाग करेंगे तो लगभग इसका जो मान आएगा वो आएगा एक सौ तेईस दशमलव सात पाँच। आप भाग करके चेक कर सकते हैं, इसका मान जो भाग करने पर लगभग इतना आ जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए माइनस यहाँ पर दिया गया है छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब अगर आप यहाँ पर घटाएंगे तो यहाँ पर मान लीजिए ज़ीरो, पाँच से ज़ीरो घटेगा तो पाँच ही बचेगा, सात से छः घटेंगे एक आ जाएगा, यहाँ पर आप हासिल लेंगे तो तेरह हो जाएगा, तेरह से यहाँ पर घटेंगे छः तो यहाँ पर आएगा सात, यहाँ से आपने हासिल ले लिया था तो यहाँ पर बचा एक और ये वाला एक, यानी कि एक सौ सत्रह दशमलव एक पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है, किसी धातु पृष्ठ पर आपतित प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लेमडा वन से लेमडा टू परिवर्तित की जाती है, यानी कि तरंग दैर्ध्य जो है वो लेमडा वन से लेमडा टू में परिवर्तित की जा रही है, तब उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा जो है दो गुनी हो जाएगी। यहाँ पर आप लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी कि प्रश्नानुसार इसमें बताया गया है कि तब उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा जो है दो गुनी हो जाएगी। जब तरंग दैर्ध्य लेमडा वन से लेमडा टू की जाएगी तो जो ऊर्जा होगी वो दो गुनी हो जाएगी, यानी कि ई टू का मान जो होगा वो पहली ऊर्जा के दो गुने के बराबर हो जाएगा, ये आपसे बताया जा रहा है। और यहाँ पर लिखा है देहली तरंग दैर्ध्य लेमडा नॉट के सूत्र की स्थापना कीजिए। लेमडा नॉट यानी कि इसके सूत्र की आपको स्थापना करनी है। और यहाँ पर पहले ही बताया गया था कि आपतित प्रकाश की तरंग दैर्ध्य जो है वो लेमडा वन से लेमडा टू में परिवर्तित की जाती है। तो अब ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर लिखेंगे प्रकाश वैद्युत समीकरण के अनुसार, प्रकाश वैद्युत समीकरण के अनुसार, तो प्रकाश वैद्युत समीकरण होता है E बराबर H C upon lambda minus H C upon lambda naught, इतना होता है। तो अगर यहाँ पर हम लोग ई वन की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा लेमडा वन। इसी प्रकार जब तरंग दैर्ध्य लेमडा टू की जाएगी तो वहाँ पर जो ई टू का मान होगा वो हो जाएगा H C upon lambda two minus यहाँ पर होगा H C upon lambda naught, इस प्रकार से इतना हो जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन में दिया गया था इसे आप मान लीजिए समीकरण एक। अब यहाँ पर लिखिए आप समीकरण एक से इसमें हम लोग ई वन और ई टू के मान रखेंगे। तो ई टू दिया गया है, ई टू का मान आप ये रखिए, यानी कि एच सी बटे lambda two minus H C बटे लेमडा नॉट, इतना हो गया। इसके बाद बराबर टू, यहाँ पर ध्यान दीजिए ई वन का मान रखेंगे तो H C upon lambda one minus H C upon lambda naught, ये हो जाएगा एच सी। ध्यान दीजिए इसमें एच सी कॉमन है तो चाहे तो यहाँ पर एच सी कॉमन लीजिए। जब आप एच सी कॉमन लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा one upon lambda two minus यहाँ पर हो जाएगा वन अपान लेमडा नॉट. उसी प्रकार से इसमें ध्यान दीजिए एच सी यहाँ पर कॉमन है तो टू एच सी यहाँ पर हो जाएगा one upon lambda one minus one upon lambda naught. H C से एच सी कैंसिल हो जाएगा, ये होगा one upon lambda two minus one upon lambda naught. इसका गुणा करिए तो दो बटे में होगा लेमडा वन माइनस दो बटे लेमडा नॉट, इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए जो लेमडा नॉट वाले हैं उन्हें एक तरफ करिए, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये माइनस में दिया गया, अगर आप इसे इधर लाएंगे तो प्लस हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा टू बटे में हो जाएगा लेमडा नॉट, और इधर पहले से आपको दिया गया है माइनस वन बटे लेमडा नॉट बराबर यहाँ पर टू बटे लेमडा वन फिर माइनस, ध्यान दीजिए जब ये उधर जाएगा तो ये हो जाएगा वन बटे में लेमडा टू, यहाँ पर हो जाएगा लेमडा टू। यहाँ पर ध्यान दीजिए दोनों के हर बराबर हैं तो टू से वन घट जाएगा, यानी कि वन बटे लेमडा नॉट आ जाएगा। इसका आप लासा लेंगे तो lambda one into lambda two, इधर गुणा होगा टू लेमडा टू माइनस इसका गुणा करेंगे तो लेमडा वन, इतना हो जाएगा। तो ये वन अपान लेमडा नॉट का मान है। अगर यहाँ से हम लोग लेमडा नॉट ज्ञात करेंगे तो ये भी पलट जाएगा, यानी कि lambda one into lambda two बटे में आएगा two lambda two minus lambda one, ये यहाँ पर जो है इसका व्यंजक आ जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।